रास्ट्री खेल दिवस की औसर पर रविवार को रिजनल स्पोर्स स्टेडियम में सम्मान समारो आयुजित किया गया जिसमें परवता रोही नितीज सिंग तथा बास्केट बॉल चैंपियन अनन्त सिंग को सम्मानित किया गया आपको बता दे कि नितीज सिंग योरूप महादीब की सबसे उची चोटी माउंट एलवरुस पर करीब 18,510 फीट चड़ाई कर 15 आगस्त को भारत का तिरंगा फैराने में सफल हुए थे कारिकरम में मुक्य अतिती दर्जा प्राप्त राजमंत्री एवं विवा कल्यान परिशत की उपाद्यक्ष डॉक्टर विभराट चंडर कौसिक ने दोनों खिलाडियों को अंगवस और स्मितिश्चिन ने दे कर सम्मानित किया सम्मान समारों में जिलाईवा कल्यान अधिकारी अमित कुमार सिंग, शेत्री कृड़ा अधिकारी आले हैदर, प्रशांत जैस्वाल, पुनित कुमार सहित अन्यलोग मौजूद रहे इस संबंध में गोरकूर्णियों से बात करते हुए परवता रोही नितीर सिंग और दजा प्राप्तर राज्यमंत्री डॉक्टर विभराट चंडर कौसिक ने कहा परवता रोही नितीर सिंग आज आपको समानित क्या गया है बहुत अच्छा लग रहा है बलकि प्रोहिसाईत और लगता है और एक मोटिवेशन और मिलती है आगे कुछ और अच्छा करने के लिए और चोटियों को फटा करने के लिए क्योंकि जब लॉट के आओ और एक सपोर्ट सिस्टम मिलता है एक समान मिलता है तो कही ना कहीं बहुत अच्छा लगता है और बाकि जो भी एक लारी उनके लिए कहा है बस यही कहूंगा कि हमेशा एक पॉजिटिव चीज को अपने अं अच्छा है और आज मुझे सम्मानित किया गया है और बहुत अच्छा है और एक प्लेयर को जब कोई सम्मान मिलता है एक पॉजिटिव एनरजी आती है उसके अंदर और कहीं ना कहीं मेरे अंदर भी एक अच्छा लग रहा कि जहां पहले सामने खड़ा होता था आज मैं इ प्रते एक वार्ष हागी के जादूगर मेजर ध्यान चन्जी के जन्म दिवस 29 सगस को खेल दिवस के रूप में मनाती है और इसी के उपलच्छ में पूरे भारत में छोटे मोटे खेल के आयोजन किये जाते है ज्यान चन्जी में आप सब जानते हैं कि विश्व में भारत का कौरो उचा किया था और जो हमारी पारंपरी खेल है गाउं की खेल है ग्रामीड परिवेश की खेल है उसको पाली बार भारत का प्रत्निधित मेडल के रूप में अगर किसी ने दिलाया तो मेजर ध्यान चन्जी आज उनके जन्म दिवस के अउसर पे यहां पर गोरपूर में छत्री केडांगर में खेल विभाग द्वारा 19 वर्ष के कम उमर के बच्चों का एक हाकी मैच कराया गया मानिया रशो साथ द्वारा और युआ कल्यार विभाग द्वारा एक अभी जल्दी ही पंद्रा गसको भारत का जंडा रासा में 8,18,510 फुट उन्चा पर 15 गसको फाराने वाले श्री नितीश सिंग्जी को और वास्केट बाल में भारत का प्रतिनेदित्व करने वाले श्री अभिनाज सिंग्जी को यहां पर सम्मानित किया गया है खेल दिवस के अउसर पे मैं चाहता हूँ और मेरी प्रभुसे प्रार्थना है उत्रप देश की सरकार अन्वरत खेल के दिशा में प्रयास कर रही है अभी मन्नी मुख्वंत्री जी ने एक क्रामीड खेल को गोड लेने की घोचड़ा की थी और उसके लिए अभी परसों उन्होंने कुष्टी को गोड लिया है कुष्टी के विकास के लिए 170 करोड रूपे उत्तर प्रदेश सरकार खर्च करेगी अभी जो खेलाडी छत्रवासों में रहते थे उनको 200 रूपे आहार भत्ता मिलता था अब मानी मख्रोंत्री जी ने घोचला की है कि वो 375 रूपे मिलेगा अभी हमारे खिलाडी चाहे ओलंपिक में खेलते थे कामन वेल्ट में खेलते थे लेकिन उनकी रोजगार की बहुत अत्यालप भी वस्ता थे मानी मख्रोंत्री जी ने घोचित किया है कि जो खिलाडी इन खेलों में प्रत्रिजित करेगा उनको हम सरकारी नोकरी देंगे पुलीस में देंगे और रेलुएम देंगे और राज़र्स में देंगे और योगता के अनुसार अगर अच्छे योगता होगी हम राजपत्रित अधिकारी तक बनाएंगे सरकार का एक मूल मंत्र है धे बाक्य है कि फिट यूथ फिट इंडिया स्वस्त यूवा स्वस्त भारत जै